हाय फ्रेंड्स, त्रिकोणमिति त्रिकोणमिति चैप्टर में देखिए साइन थीटा लक, ल से लंब, क से कर्ण, कॉस थीटा अक, अ से आधार, क से कर्ण, टेन थीटा ला, ल से लंब, अ से आधार, मतलब साइन कॉस टेन लक अक ला, त्रिकोणमिति का फॉर्मूला खत्म। दूसरा पाइथागोरस प्रमेय, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर और आधार स्क्वायर, त्रिकोणमिति यहीं पे फिनिश। मैं गारंटी देता हूँ इतना चीज़ आप याद कर लीजिए, आपका त्रिकोणमिति, आप video में बने रहिए, त्रिकोणमिति में कहीं कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, ये मेरा गारंटी है। आप कंटिन्यू करिए video को, एकदम video को देखिए लास्ट तक, बिल्कुल आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। पहले त्रिकोणमिति कहते हैं किसको, इसको जानिए। त्रिकोणमिति ये जैसे इसके नाम में इसका परिभाषा छुपा हुआ है। त्रि मतलब तीन, कोण मतलब एंगल या कोण, जैसे हिंदी में बोलिए कोण, इंग्लिश में बोलिए एंगल, मिति मतलब नाप। तीन कोणों के माप से रिलेटेड ये आपका चैप्टर ऑन होने वाला है। इसमें तीन कोणों, तीन कोण में ही घूमते रहता है। और आपका trigonometry जो होता है, त्रिकोणमिति होता है, ये सम, समकोण त्रिभुज जो होता है, समकोण त्रिभुज आप समझते होंगे। समकोण किसको कहते हैं, जिसका समकोण तो पहले जानते हैं, जिसका 90 डिग्री वैल्यू होता है उसे समकोण कहते हैं। अब समकोण त्रिभुज, त्रिभुज में तीन कोण होते हैं, तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। और समकोण त्रिभुज में एक कोण 90 डिग्री होता है, बाद बाकी दो कोणों का योग 90 डिग्री के बराबर, मतलब तीनों कोण मिला के 180 डिग्री होगा आपका। तो इसमें यानी कि ये कोण आपका 90 डिग्री है, और या तो थीटा यहाँ पे होगा, ये थीटा यहाँ होगा, या तो यहाँ 60 होगा, 30 होगा। ये तो आप बेसिक चीज़ बचपन से सब पढ़ते आ रहे हैं, उसमें ज़्यादा यानी कि टाइम वेस्ट नहीं करना है। अब इसमें देखिए, अगर ये 90 डिग्री कोण है तो इसके सामने की भुजा, मतलब इसके सामने की भुजा ये होगी, ये आपका 90 डिग्री समकोण है तो इसके सामने की भुजा ये होगी, जो बड़ा कोण उसके सामने की भुजा बड़ा, बड़ी भुजा, तो इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं कर्ण, और अंग्रेजी में अगर इसको बोला जाए हिप्पोपोटेनस बोलते हैं, हिप्पोपोटेनस इसको एच से नॉमिनेट करते हैं, ठीक बा। अब देखिए थीटा यहाँ है, थीटा यहाँ पर अगर दिया हुआ है तो इसको क्या बोलिएगा आप, तीनों कोणों का योग 180 डिग्री है। अगर इसको थीटा, ये 90 डिग्री हमको मालूम है, समकोण है ये, यानी कि थीटा है, तो ये हमारा 90 माइनस थीटा होगा ना, क्योंकि तीनों कोणों का योग 180 होता है। देखिए ऐसे समझिए, 90 ये कोण दिया हुआ है आपका, प्लस में ये थीटा है, प्लस में ये 90 माइनस थीटा है, बराबर कितना रहता है, 180 रहता है। तो यही ना लिखे हैं, एक कोण ये हो गया, दूसरा कोण ये, तीसरा कोण ये, तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अब ये कैसे हो गया, ये थीटा प्लस में ये थीटा माइनस में कट गया, देखिए 90 प्लस 90 180 डिग्री हो गया ना, 180 डिग्री बराबर 180 डिग्री। तो त्रिकोणमिति ऐसा चीज़ है जिसमें बिल्कुल फैक्ट थर्ट है, तथ्य है, कोई भी फॉर्मूला आपको बेवजह नहीं होगा इसमें। एक चीज़ से आप यानी कि पूरे त्रिकोणमिति को हिला के रख सकते हैं। एक चीज़ अगर आप समझ लेते हैं तो पूरे त्रिकोणमिति आपके यानी हैंड में रहेगा, एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन छूट नहीं सकता है। बस एक फॉर्मूले को आपको याद रखना है, उसी से सारा फॉर्मूला बनता है। तो चलिए आगे आगे देखते चलिए। तो ये 90 डिग्री बड़ा, सबसे बड़ा कोण 90 डिग्री हुआ, उसके सामने की भुजा सबसे बड़ी भुजा होगी, मतलब कर्ण जिसको बोलते हैं। आपको मोटा मोटी समझने वाली बात है, थीटा जहाँ रहे थीटा के अपोजिट का जो कोण होगा, थीटा के सामने वाली कोण को हम यानी कि लंब बोलते हैं हिंदी में, और इसको यानी कि अंग्रेजी में बोलिएगा तो परपेंडिकुलर, मतलब पी से उसको नॉमिनेट करते हैं। और जानते हैं कि ये समकोण त्रिभुज में तीन भुजा होती है, तीनों भुजा का अपना अपना नाम होता है। कर्ण हमको मालूम चल गया, लंब मालूम हो गया, तीसरा क्या है, तीसरा जो बता आधार हुआ, इसको हम बेस बोलते हैं अंग्रेजी में। चलिए यहाँ तक आशा करता हूँ समझ गए होंगे। नेक्स्ट आपको लेके चलते हैं इसी से रिलेटेड, तो मतलब या इस एंगल से लेके चलते हैं, इससे रिलेटेड ये है और इससे रिलेटेड ये है, तो मतलब इस एंगल से रिलेटेड ये दोनों भुजा है, इसको पी बटे एच लिखे। पी बटे एच को यानी कि एक नाम देने के लिए इसको साइन बोल दिए, साइन थीटा। अब यही हो गया ये, यानी कि इसको हम बोलते हैं त्रिकोणमितीय अनुपात। त्रिकोणमितीय अनुपात कितने होते हैं? त्रिकोणमितीय अनुपात जैसे साइन थीटा हो गया, कॉस थीटा हो गया, ऐसे त्रिकोणमितीय अनुपात छः होते हैं। अब छः क्या क्या हैं सबको यानी कि जानना है एक बगल से, और उसका क्या क्या वैल्यू होता है। छः होता है आपका साइन थीटा होता है, कॉस थीटा होता है, टेन थीटा होता है, कोसेक थीटा होता है, सेक थीटा होता है, कॉट थीटा। मतलब एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः यानी कि त्रिकोणमितीय अनुपात हैं। इसका यानी कि मान आपको याद रखना है तो त्रिकोणमिति का कोई भी सवाल है उसमें बनाने में आपको हेल्प मिलेगा। ये हैं आपके तीन, आपका ये अगर तीन हुआ, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, स्टार्टिंग में साइन होता है, कॉस होता है, टेन होता है, ठीक है। इसको याद करने का तरीका हम बता रहे हैं आपको, साइन होता है, कॉस होता है, टेन होता है, उसके बाद क्या होता है ये तो मालूम नहीं है, लेकिन उसको आपको सीखना है। साइन का उल्टा क्या होता है, कॉस का उल्टा क्या होता है, टेन का उल्टा क्या होता है, जिसको हम माने कि रेसिप्रोकल आइडेंटिटी कहते हैं, मतलब पारस्परिक पहचान। रेसिप्रोकल आइडेंटिटी आइडेंटिटी क्या होता है, जैसे यहाँ साइन है तो साइन का उल्टा क्या हो जाता है आपका कोसेक थीटा होता है। कॉस का उल्टा क्या हो जाता है, कॉस का उल्टा होता है सेक थीटा। टेन का उल्टा क्या हो जाता है, टेन का उल्टा होता है आपका कॉट थीटा। अब ये सबसे पहले आप तीन चीज़ याद रखिए, उसको उलट दीजिए, ये तीनों ऑटोमेटिक निकल जाएगा। बस इसको आपको याद रखना है कि साइन का उल्टा क्या होता है और कॉस का उल्टा क्या होता है और टेन का उल्टा क्या होता है। ये तीन चीज़ अगर आप साइन कॉस टेन याद है और ये चीज़ याद है आपको, टेन का उल्टा कॉट होता है, सौ कॉस का उल्टा सेक होता है, साइन का उल्टा कोसेक होता है, तो मतलब आप छः को निकाल लीजिएगा। तो देखिए साइन थीटा आपको बताए थे लक, ऐसे याद करना है, साइन लक कॉस अक टेन ला। जैसे साइन कॉस टेन लक अक ला, साइन कॉस टेन लक अक ला, साइन कॉस टेन लक अक ला। मतलब इसको यानी कि दस बार रटिएगा ना तो आपके यानी कि मेमोरी में इस तरह से इस कदर फिट हो जाएगा कि लाइफ में कभी नहीं भूलिएगा। त्रिकोणमिति से प्यार हो जाएगा आपको, इतना ईजी है ये त्रिकोणमिति। लोग ऐसे ही भागते हैं इससे, कुछ नहीं है। लक हुआ तो ल से लंब, क से कर्ण, ल पहले है तो ऊपर में लंब, क, क बाद में है तो कर्ण नीचे में। ऐसे ही अक, अ से आधार ऊपर में, क से कर्ण नीचे में। ला, ल से लंब ऊपर में, अ से आधार नीचे में। बस हो गया, साइन कॉस टेन का मान निकल गया। जैसे लंब को आप यानी कि परपेंडिकुलर बोलते हैं तो पी, आ, आ, कर्ण को हाइपोटेनस, इसको एच से नॉमिनेट करते हैं, पी बाई एच। ऐसे भी आप इसको यानी कि याद करने का तरीका यही रखिए, इसको पी बाई एच भी बोल सकते हैं, आधार को बेस बोलते हैं, एच कॉस थीटा बराबर बी बाई एच। अब ये टेन थीटा बराबर लंब को आप परपेंडिकुलर बोलते हैं, बेस, आ, आधार को बेस बोलते हैं, तो मतलब ये हो गया। तो इस तरह से आप यहाँ तक समझ गए होंगे अच्छी तरह से, ये आपको याद भी हो जाएगा। आप video को रोक के इसको आप जहन में बसा लीजिए, साइन कॉस टेन लक ला। अब साइन का उल्टा कोसेक है, तो अब यानी कोसेक थीटा का क्या हो जाएगा, यहीं पे कोसेक थीटा का निकलेगा तो क्या हो जाएगा, उलट जाएगा, कर्ण बटे लंब। अब सेक थीटा का क्या हो जाएगा, सेक थीटा का उलट जाएगा, हो जाएगा आपका कर्ण बटे आधार। अब कॉट थीटा का क्या हो जाएगा, कॉट थीटा का भी उलट जाएगा आपका आधार बटे लंब। बस ये तीन चीज़ आप मालूम कर लिए, तीन चीज़ तो ऑटोमेटिक निकल जाएगा। आशा करता हूँ यहाँ तक समझ गए होंगे। समझ गए हैं तो आगे चलते हैं। देखिए दोस्तों, रेसिप्रोकल आइडेंटिटी अगला है। रेसिप्रोकल आइडेंटिटी हम आप लोगों को पहले बोले हैं, उसमें यानी कि साइन का उल्टा कॉस कोसेक होता है, कॉस का उल्टा सेक होता है, टेन का उल्टा कॉट होता है। तो ये कैसे होता है उसको यानी कि आपको प्रमाण चाहिए ना। त्रिकोणमिति क्या है, प्रमाण पे चलता है, त्रिकोणमिति प्रमाण पे चलता है। देखिए उसका प्रमाण कैसे है। जैसे रेसिप्रोकल मतलब क्या होता है, आपको लिख दें हम यानी कि साइन थीटा, इसका उल्टा क्या जानते हैं, कोसेक थीटा। अब sine theta into cosec theta है, ये रेसिप्रोकल है, इसका गुणनफल जो होगा एक के बराबर होगा। ये कैसे हुआ वो आपको समझने की बात है। साइन थीटा क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लंब होता है आपका पी बटे कर्ण होता है एच, इंटू कोसेक थीटा क्या हो जाता है, इसका उल्टा, वही ना सीखे इसका उल्टा, तो एच बटे पी। देखिए एच एच खत्म, पी पी खत्म, इक्वल टू वन। आशा करता हूँ यहाँ तक समझ गए होंगे। ये यानी कि sine theta into cos theta बराबर वन ही क्यों होता है। अब यहाँ से आपको यानी कि ये चीज़ क्लियर हो जाएगा कि यानी कि sine theta into cosec theta equal to one होता है, रेसिप्रोकल होता है, इसीलिए। तो चलिए अब इसको यानी कि लेके चलते हैं। अब इससे कितना फॉर्मूला निकल के आएगा, इससे देखिए कितना हम निकालते हैं।
Sine theta, sine theta into cosec theta बराबर, और साइन थीटा को हम रख लें इधर तो इसको कोसेक थीटा इधर गुना में उधर में जाके क्या हो जाएगा, वन बाय कोसेक थीटा। एक तो ये निकल के आ गया, दूसरा क्या निकल के आएगा आपका, कोसेक को रख लें, कोसेक थीटा को रख लें तो साइन उधर चला जाएगा वन बाय साइन थीटा, एक से ये दो निकल गया, ठीक है, यहाँ तक समझ रहे होंगे। चलिए आगे चलते हैं। दूसरा क्या है, दूसरा रेसिप्रोकल क्या है, दूसरा रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल है cos theta into sec theta equal to one, ये दूसरा रेसिप्रोकल है आपका, ठीक है, ये दूसरा यानी कि उल्टा वाला है। तो अब ये भी वैसे ही होता है, कॉस थीटा का मान होता है आधार बटे कर्ण, आधार होता है आपका पी बी, बी बटे एच, और इसका उल्टा होता है एच बटे बी, दोनों कट गए, एक आ गया। अब देखिए इससे यानी कि दो फॉर्मूला निकल के आएगा। अब अगर आप कॉस थीटा को रख लेते हैं और इस सेक थीटा को उस साइड भेजिएगा, ये गुना में उधर जाके भाग में हो जाएगा वन बाय सेक थीटा। ऐसे ही यानी कि सेक थीटा को इधर रखिए और यानी कि कॉस थीटा को उधर भेजिए तो वन बाय कॉस थीटा। देखिए एक चीज़ से निकल रहा है। अब ये दो, दो रेसिप्रोकल खत्म हो गया, अब तीसरा रेसिप्रोकल है, मतलब एक में एक रेसिप्रोकल में दो आ रहा है। रेसिप्रोकल मतलब क्या, उल्टा, एक चीज़ रहेगा तब ना उसका उल्टा दूसरा होगा। तो एक में दो आ गया, दूसरे में दो आ गया, दो दो चार हो गया। अब तीसरा क्या है, tan theta into cot theta equal to one होता है। वैसे ही जिस आधार पे हम पहला आपको प्रूफ करते दिखा चुके हैं, तो इसका भी दो निकल के आएगा। टेन थीटा बराबर अगर पूछे तो क्या लिखिएगा, एक कॉट गुना में उधर जाके भगा में हो जाएगा वन बाय कॉट थीटा। अगर कॉट थीटा बराबर पूछे, कॉट थीटा इधर रख ले, टेन को उधर भेज दे तो क्या हो जाएगा वन बाय टेन थीटा। अब देखिए इसमें एक और चीज़ आ जाता है, ये तो आपका यानी कि निकल के आ गया टेन कॉट का, एक तो ये भी मान वो क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करेगा आपको किस तरह का मान पूछ रहा है। तो अब दूसरा क्या, क्या होता है, एक होता है कोशिएंट आइडेंटिटी। कोशिएंट आइडेंटिटी क्या होता है वो आपको हम यानी कि थोड़ा बताते हैं। कोशिएंट आइडेंटिटी किसे कहते हैं। कोशिएंट आइडेंटिटी में आपका होता है tan theta equal to sine theta by cos theta. इसका इसको भी प्रमाण करेंगे, इसको भी प्रमाणित करेंगे। और आपका होता है कॉट थीटा बराबर, कॉट क्या होता है, टेन का उल्टा होता है तो इसको उल्टा दीजिए, cos theta by sine theta. अब ये कैसे हुआ, अब sine theta by cos theta कैसे हुआ, तो देखिए साइन थीटा का मतलब क्या होता है, साइन थीटा को अगर लिखिएगा, साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण होता है, तो लंब को आप यानी कि पी बोलते हैं, कर्ण को बोलते हैं आप एच, ये बटे में है तो बटे डालिए बड़ा सा। अब कॉस थीटा मतलब क्या होता है, आधार बटे कर्ण होता है, आधार को बोलते हैं आप बी और कर्ण को तो एच बोलते ही हैं, तो ये बटे में बटे है तो इसको आप पलटा सकते हैं, पी बाय एच गुना कीजिएगा तो ये एच ऊपर चला जाएगा और ये बी नीचे रह जाएगा, एच एच खत्म हो गया, ये हो गया आपका पी बाय बी। देखिए पी बाय बी किसका होता है, मतलब पी से परपेंडिकुलर बी से आधार, मतलब लंब बटे आधार, ला मतलब टेन थीटा, टेन थीटा बराबर ला, ये प्रूफ हो गया ना। ये कैसे आया ये भी समझ गए होंगे। वैसे ही कॉट थीटा भी आपका आता है, कॉट थीटा भी वैसे ही आता है। अगर टेन समझ गए तो कॉट भी समझ गए होंगे। अब देखिए ये भी एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज है और इसमें एक कोण नब्बे डिग्री है, कर्ण है, आधार है, लंब है दिया हुआ है। अब ये आप लोग नाइन्थ टेंथ में पढ़ेंगे, नाइन्थ में ही पढ़ेंगे, पाइथागोरस प्रमेय होता था उस टाइम, पाइथागोरस थ्योरम जिसको बोलते थे। <clears throat> तो उसको वो क्या कहता है आपका, पाइथागोरस प्रमेय कहता है कि सबसे बड़ी भुजा कर्ण जो है इसका स्क्वायर, इसका वर्ग जो होगा दो छोटी भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होगा। तो मतलब इसको अगर फॉर्मूले में लिखें तो कर्ण स्क्वायर बराबर लिख सकते हैं लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर, तो लिख सकते हैं ना, आराम से लिख सकते हैं। या तो आप लिख सकते हैं इसको लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर, ये भी लिख सकते हैं। या और क्या लिख सकते हैं आप, इसको अंग्रेजी में अगर लिखना सकते हैं तो लंब का परपेंडिकुलर होता है पी स्क्वायर प्लस आधार का बेस होता है बी स्क्वायर इजकल टू कर्ण का हाइपोटेनियस होता है एच स्क्वायर। तो मतलब लिख सकते हैं P square plus B square बराबर एच स्क्वायर। तो आप यानी कि किसी भी फॉर्मेट में इसको लिख सकते हैं, आपका मर्जी, जिस फॉर्मेट में आपको समझ में आए उस फॉर्मेट में लिख सकते हैं। या तो हम हिंदी में लिखिए, अंग्रेजी में लिखिए, आगे करके लिखिए कर्ण को या कर्ण को पीछे करके लिखिए, कोई मतलब नहीं, हमको काम से काम है, हमको यानी कि गिनने से मतलब नहीं। हाँ बस। अब देखिए इससे यानी कि फॉर्मूला कैसे निकलता है। अब अगर पूछे कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जो आधार स्क्वायर होता है, दो भुजा, इससे कितने टाइप के क्वेश्चन बनता है वो देखिए, सिर्फ सिर्फ देखिए। कर्ण स्क्वायर बराबर ये कर्ण आपको दिया रहे, मतलब कर्ण ए बी सी डी कुछ भी दिया रहे, आधार दिया रहे, लंब पूछे तो इससे निकाल सकते हैं ना, बिल्कुल निकाल सकते हैं। लंब दिया रहे, आधार दिया रहे, कर्ण पूछे तो निकाल सकते हैं, निकाल भी सकते हैं। नहीं तो एक चार्ट आता है वो भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, वो चार्ट भी आप याद कर सकते हैं। लेकिन वो चार्ट एक निश्चित है, ऐसा नहीं है कि उस चार्ट से आपके एग्जाम में आएगा ही, ऐसा कुछ हम गारंटी नहीं देते हैं। लेकिन एक होता है ना कि यहाँ पाँच रहेगा तो यहाँ चार होगा, यहाँ तीन होगा, मतलब लोग इस तरह से बना के यानी कि अपने मन से सेट करके दे देता है कि इसका यानी कि वर्ग एक का पाँच का वर्ग पच्चीस हुआ और चार का वर्ग सोलह हुआ, तीन का वर्ग नौ हुआ, सोलह नौ पच्चीस बराबर हो गया। मतलब ऐसा करके लोग चाहता है कि हम यानी कि सुविधा देते हैं स्टूडेंट को, लेकिन आपको बेसिक चीज़ जानने में ही फ़ायदा है। मतलब जो चीज़ आप ऐसा चीज़ जान लीजिए कि वो यानी कि आपको फ्यूचर में धोखा नहीं दे। तो चलिए अगर ये आप निकालना जानते हैं, जैसे कर्ण बराबर लंब स्क्वायर जो आधार स्क्वायर होता है, या लंब स्क्वायर जो आधार स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर होता है, अगर हमको कर्ण पूछ दे तो नहीं निकाल सकते हैं, तो इधर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर का अंडर रूट, इधर स्क्वायर था उसको हटाए तो अंडर रूट हो गया, इधर जाके रूट चढ़ गया। तो चलिए, तो इससे यानी कि आप लंब भी निकाल सकते हैं, आधार भी निकाल सकते हैं, कर्ण भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ तक समझ गए होंगे। अब देखिए जो बेसिक इसका त्रिकोणमिति का जो होता है, त्रिकोणमिति का बेसिक आइडेंटिटी जो होता है, त्रिकोणमिति का पहला आइडेंटिटी जो होता है वो कहाँ से निकल के आया वो आपको दिखाते हैं। जैसे कि आप लोग याद किए होंगे sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। तो कैसे हुआ ये भी तो समझना चाहिए ना, sine square theta plus cos square theta equal to one ही क्यों हुआ, इसको जानने के लिए चलिए इसी से हमारा सब कुछ निकल जाएगा। ठीक है, अब कैसे निकलता है तो आप बेसिक चीज़ जानते हैं, आप जानते हैं लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर होता है, या तो आप इसको बोल सकते हैं पी स्क्वायर जोड़ B square equal to H square, ये भी बोल सकते हैं। तो बारी बारी से इसमें तीन फॉर्मूला होता है, प्लस माइन प्लस माइनस वाले में ये प्लस माइनस वाला है, एक पहला प्लस वाला है, इसमें एक एक निकल के आया, एक निकलने वाला तीन फॉर्मूला निकलता है। तीनों हम बताएंगे इससे कैसे निकलता है, इसी चीज़ से निकलता है। ये पाइथागोरस जो प्रमेय होता है आपका, पाइथागोरस जो होता है, ये पाइथागोरस प्रमेय हुआ ना, इसी से आपका तीनों फॉर्मूला निकलता है, ये भी इसी से निकला है। चलिए हम दिखाते हैं कैसे निकला इससे। अब बारी बारी से हम यानी कि तीनों एंगल से, इस, तीनों भुजा से इसमें भाग देंगे। अगर इसको बोला जाए इसमें तीनों में कर्ण से भाग दे दिया जाए, मतलब कर्ण मतलब हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस से भाग दे दिया जाए तो हाइपोटेनियस एच स्क्वायर, यहाँ भी एच स्क्वायर दीजिए और यहाँ भी एच स्क्वायर दीजिए, तो मतलब ये क्या हो गया, इसको लिख सकते हैं पी बाय एच का square whole square plus B by H का whole square equal to H by H का होल स्क्वायर। देखिए P by H, P perpendicular लंब, एच मतलब हाइपोटेनियस कर्ण, लंब बटे कर्ण हो गया ना। किसका ये फॉर्मूला होता है, साइन का, साइन बराबर होता है ना लक, यहीं पे होता है। या तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं लंब बटे कर्ण का स्क्वायर प्लस ये बी क्या होगा, बेस, आधार बटे कर्ण का स्क्वायर इजकल टू ये एच एच खत्म हो गया, मतलब ये कर्ण है और ये कर्ण है, ये दोनों इस पे स्क्वायर है। ये आपका कर्ण कर्ण तो खत्म हो गया, मतलब एक हो गया, एक पे स्क्वायर हो गया। अब लंब बटे कर्ण बराबर क्या होता है, साइन थीटा जानते हैं ना आप, साइन थीटा इस पे स्क्वायर है प्लस ये होता है आधार बटे कर्ण कॉस थीटा इस पे स्क्वायर होता है इजकल टू वन। तो इसी को ना लिखे हैं हम, इसी को ना लिखे हैं Sine square theta plus cos square theta equal to one. तो देखिए एक इक्वेशन यहाँ से बन के आया ना, ऐसे ही यानी कि इससे मतलब कितना इक्वेशन बनेगा, बहुत सारे इक्वेशन बनेगा इससे, sine square theta plus cos square theta से बहुत सारे इक्वेशन बनेगा, वो सारा मैं बताऊंगा, बस बने रहिए। पहले मैं आपको बता देता हूँ इससे यानी कि पाइथागोरस प्रमेय से कैसे हम फॉर्मूलाज निकालते हैं। ये तो एक निकाल के लाए, अब दूसरा निकाल के लाते हैं आपके सामने। जैसे आपको समझिए, लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर बराबर होता है आपका कर्ण स्क्वायर। अब इसमें कर्ण से तो एक में भाग दे चुके हैं, निकाल लिए हैं कर्ण से भाग दे के। अब चलिए किसी आधार से देते हैं या लंब से देते हैं, तो चलिए आधार से देते हैं। यहाँ भी आधार, आधार स्क्वायर से सब में भाग दे देते हैं, पूरे में, पूरे में आधार स्क्वायर से भाग दे देते हैं। तो लंब स्क्वायर बटे आधार स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर बटे आधार स्क्वायर is equal to Karna square बटे आधार स्क्वायर। देखिए कर्ण वाला यहाँ ख़त्म कर चुके हैं, अब आए हैं हम आधार से, आधार वाला लेके आए, लंब बटे आधार, ये क्या होता है फॉर्मूला ला लक अक ला टेन, तो इसको हम लिख सकते हैं टेन स्क्वायर थीटा प्लस, ये तो आपका कर दीजिएगा ना, इतना इसको हॉल पे करके मतलब करते हैं, लंब बटे आधार टेन स्क्वायर थीटा, इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं, आधार बटे आधार, ये दोनों खत्म हो गया, खत्म हो गया तो वन होगा, is equal to आधार बटे कर्ण कोस का होता है तो इसका उल्टा सेक होगा, ये आप जानते हैं सेक स्क्वायर थीटा। तो मतलब आपका मेरा कहने का यही है, ये देखिए निकल के आ गया sec square theta minus tan square theta equal to one, एक ये आपका इक्वेशन निकल के आ गया। दूसरा ये हो गया आपका सेकेंड, सेकेंड इक्वेशन निकल के आ गया क्या, sec square theta minus tan square theta equal to one. तो अब यानी कि देखिए पहले मैं कर्ण से भाग दे दिए, इसमें आधार से भाग दे दिया, इसमें कर्ण से भाग दे दिया है, अब क्या बचा है, लंब ही बचा है ना। ये टोटल में अगर हम लंब से भाग दे दें लंब स्क्वायर से तो कोई फर्क नहीं, हमको फॉर्मूला निकालना है। तब देखिए लंब स्क्वायर बाय लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर बाय लंब स्क्वायर is equal to Karna square by लंब स्क्वायर, तीनों में लंब से भाग दे दिए, लंब लंब खत्म, तो ये एक आ गया यहाँ से, प्लस में आधार बटे लंब, ये किसका होता है, कॉट का होता है, काहे कि लक अक ला, ला होता है टेन का, लंब लंब बटे आधार होता है टेन, तो आधार बटे लंब ये क्या हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा, ये क्या हो जाएगा कर्ण, कर्ण बटे लंब, तो लंब बटे कर्ण होता है साइन का, तो ये हो जाएगा आपका कॉसेक स्क्वायर थीटा। देखिए यहाँ से फॉर्मूला कैसे निकल के आया, एक फॉर्मूला, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं या तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं कॉसेक कॉसेक स्क्वायर थीटा इस टेन को यानी कि प्लस में उधर भेज दीजिए, माइनस में हो जाएगा cot square theta equal to one. या तो ऐसे भी लिख सकते हैं आप, या तो ऐसे ऊपर में भी लिख सकते हैं। इसको बहुत तरह से लिखेंगे। ये बेसिक चीज़ आपको हम बताएं कि एक चीज़ पाइथागोरस प्रमेय से क्या क्या आपका निकल के आया। आपका देखिए निकल के आया आपका sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। एक चीज़ ये निकल के आया। दूसरा निकल के आया आपका sec square theta minus minus tan square theta equal to one होता है, ये दूसरा निकल के आया। तीसरा निकल के आया cosec square theta minus cot square theta equal to one होता है। ये तीन बेसिक चीज़ आपका निकल के आया। अब इस तीन से कितने फॉर्मूले बनेंगे ये आपको नेक्स्ट video में बताऊंगा। जितना हम पढ़ाएं उतने को बढ़िया से रट लीजिए। लक अक ला को भूलना नहीं है, साइन कॉस टेन लक अक ला। चलिए video अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए। हमारे नेक्स्ट video को देखने के लिए इस फॉर्मूले का एक्सप्लेनेशन कैसे करेंगे, इसी से पूरा यानी त्रिकोणमिति खत्म करेंगे, वो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अगर अच्छा लगा हो video तो लाइक जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।